ओम नमः शिवाय नमः। शिव भक्तजनों, आज हम श्री विश्वेश्वर ज्योतिर्लिंग के मानसिक यात्रा पर चलेंगे, अर्थात इस ज्योतिर्लिंग के बारे में जानेंगे और कथा सुनेंगे। यह ज्योतिर्लिंग उत्तर भारत की प्रसिद्ध नगरी काशी में स्थित है। इस नगरी का प्रलय काल में भी लोप नहीं होता। उस समय भगवान अपनी वासभूमि इस पवित्र नगरी को अपने त्रिशूल पर धारण करते हैं और सृष्टि काल आने पर पुनः यथास्थान रख देते हैं। सृष्टि आदि स्थली भी इसी नगरी को बताया गया है। भगवान विष्णु ने इसी स्थान पर सृष्टि कामना से तपस्या करके भगवान शंकर जी को प्रसन्न किया था। अगस्त्य मुनि ने इसी स्थान पर अपनी तपस्या के द्वारा भगवान शिव को संतुष्ट किया था। इस पवित्र नगरी की महिमा ऐसी है कि जो भी प्राणी यहाँ प्राण त्यागता है, उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। भगवान शंकर ने तारक मंत्र का उपदेश करते हुए कहा है कि पापी से पापी प्राणी भी सहज ही भवसागर की बाधाओं से पार हो जाता है। विषयासक्ति चितोऽपि त्वकधर्मरतिर्नरः इहि क्षेत्रे मृतः सोऽपि संसारे न पुनर्भवेत्। अर्थात विषयों में आसक्त अधर्म निरस्त व्यक्ति भी यदि इस काशी क्षेत्र में मृत्यु को प्राप्त होता है तो उसे पुनः संसार बंधन में नहीं आना पड़ता। मत्स्य पुराण में भी इस नगरी का महत्व बताते हुए कहा गया है कि जप, ध्यान और ज्ञान और दुखों से पीड़ित मनुष्य के लिए काशी ही एकमात्र परम गति है। श्री विश्वेश्वर के आनंद कानन में दशाश्वमेध, लोलार्क, बिंदु माधव, केशव और मणिकर्णिका ये पांच प्रधान तीर्थ हैं। इसी से इसे अविमुक्ति क्षेत्र कहा गया है। इस परम पवित्र नगरी के उत्तर की ओर ओंकार खंड, दक्षिण में केदार खंड, बीच में विश्वेश्वर खंड है। प्रसिद्ध विश्वेश्वर ज्योतिर्लिंग इसी खंड में अवस्थित है। पुराणों में इस ज्योतिर्लिंग के संबंध में यह कथा कही गई है कि भगवान शंकर पार्वती जी का पाणी ग्रहण करके कैलाश पर्वत पर रह रहे थे, लेकिन वहां पिता के घर में ही विवाहित जीवन बिताना पार्वती जी को अच्छा नहीं लगता था। एक दिन उन्होंने भगवान शिव से कहा कि आप मुझे अपने घर ले चलिए।
मुझे यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता। सारी लड़कियाँ शादी के बाद अपने पति के घर जाती हैं और मुझे तो अपने पिता के घर में रहना पड़ रहा है। भगवान शिव ने उनकी यह बात स्वीकार कर ली। वह माता पार्वती को साथ लेकर पवित्र नगरी काशी में आ गए। यहाँ आकर वे विश्वेश्वर ज्योतिर्लिंग के रूप में स्थापित हुए। शास्त्रों में इस ज्योतिर्लिंग की महिमा का जो वर्णन है वो अनेक रूपों में किया गया है। इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन पूजन द्वारा मनुष्य समस्त पापों तापों से छुटकारा पा जाता है। प्रतिदिन नियम से विश्वेश्वर दर्शन करने वाले भक्तों का योगक्षेम का समस्त भार भूत भावन भगवान शंकर हर लेते हैं। ऐसा भक्त उनके परमधाम का अधिकारी बन जाता है। भगवान शिव जी की सदैव उस पर कृपा बनी रहती है। रोग शोक दुख दैन्य उसके पास भूल कर भी नहीं आते हैं। ओम नमः शिवाय नमः।